हाव रूफिक्स सैमसंग नोट ट्विंटी कॉन्फरेंस कॉल नोट वर्किंग प्रॉब्लेम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तिकिराज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है सैमसंग के डिवाइस पे क कॉन्फरेंस कॉल नोट वर्किंग प्रॉब्लेम सॉल्फ कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर कॉन्फरेंस कॉल के रिलेटेट आपको काफी सारे चीज़े जानने को मिल जाएगा क्यों ऐसा प्रॉब्लेम क्रेट होता है कैसे आपको फिक्स करना है कॉन्फरेंस कॉल कैसे चलते हैं किसे काम करते हैं किस तरीके से आपको सेटिंग्स वगड़ा करना है ठीक है वीडियो को शुरूर से लेकर आन तक देखे आपका प्रॉब्लेम जरू फिक्स हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पैसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉल पर प्रॉब्लेम आरा है तो आप सबसे पहले जाए अपने मोबाइल के सटिंग पर स्क्रोल्डाउन करके नीचे में आ जाये जेनरल management पर जाके आपको reset पर click करना है और reset network setting पर click करके reset setting पर click करना है और mobile password भर देना है ठीक है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर bake करना है bake करने के बाद आपको जाना है apps पर and scroll down करते हुए आपको थोड़ा सा नीचे में जाके अपना जो यहाँ पर option service का तो उसको open करना है and then आपको storage पर click करना है clear data कर देना है clear data okay करने के बाद ही आपको bake करना है और permission पर जाना है सारे permissions को allow कीजिए permissions allow करने के बाद दोस्तों आप अपने device को restart करें ठीक है restart करें अपना connections के option पर जाए mobile network को 4G पर set कीजिएगा 4G पर set होना चाहिए आपका wall calls enable होना चाहिए ठीक है wall call enable होना चाहिए network 4G मोट पर होना चाहिए उसके बाद जाके आप video call प्लेस कीजिए problem fixed हो चुका होगा तो इस तरह किसे दोस्तों conference call not working problem fix कर सकते हैं by any chance अगर आपको इसके related कोई भी problem आते तो आप जाए दोस्तों आपने software update कर लिजी ठीक है जैसी software update करेगा आपका सारे issues सारे problem solve हो जाएगा तो conference call करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले तो यहाँ पर एक number को dial करना होता है ठीक है एक number को तो इस तरह के से दोस्तों यह चीज़ काम करते हैं तो call कर दीजिए उसके बाद आपका conference call connect हो जाएगा and then आप conference में बात कर सकते हैं ठीक है तो बस दूस्तों इतना solution में आपको आभी के लिए सजिस करूँगा अगर कोई भी डिक्कते आते तो आप हमें WhatsApp पर contact कर सकते WhatsApp नंबर स्क्रीन पर आपको डिखाई देगा ठीक है आज के लिए बस इतना ही तेंक्स वराचिंग